हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है राज और मैं हूं SLV Mohali से। अभी जो आपने अनबॉक्सिंग देखी ये थी Digital Equalizer की, और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इसके क्या-क्या फीचर्स हैं, इनको आप कैसे यूज़ कर सकते हैं। फाइनली पूरा का पूरा जो है रिव्यू हम करेंगे इस प्रोडक्ट का। और ये जो प्रोडक्ट है, मैं आपको बताऊं, जो लोग आप में से लाइव का काम करते हैं, जो लोग सिंगर्स के साथ साउंड लगाते हैं या फिर किसी तरह का भी अगर आप लाइव का काम करते हैं, तो ये प्रोडक्ट जो है ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। आपने देखा होगा एक अच्छे से अच्छे शो में अगर आप अच्छे से अच्छा इक्विपमेंट लगा लेते हैं, उसके बाद भी अगर एक गलती से फीडबैक आ जाता है तो एक जो साउंड इंजीनियर है जो उस शो पे साउंड को मैनेज कर रहा है, यानी कि साउंड ऑपरेटर है, उसकी बहुत बड़ी बेइज्जती मानी जाती है कि अगर उस शो में फीडबैक आ जाता है। फीडबैक का कहने का मतलब मेरा ये है कि जब आपका माइक स्पीकर्स को देख के सीटियाँ मारनी शुरू कर देता है या आपका speaker माइक को देख के सीटियाँ मारनी शुरू कर देता है, आसान भाषा में मैं अगर मैं आपको समझाऊं तो वो उसको जो बोलते हैं हम फीडबैक बोलते हैं, और वो बहुत ही एम्बेरसिंग होता है, बहुत ही जो है आपको उस चीज़ से प्रॉब्लम आती है। तो उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या है वो मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और फाइनली फीडबैक बनता कैसे है, फीडबैक आता कैसे है आपकी साउंड में, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखेगा, क्योंकि इस वीडियो में आपके फ़ायदे की बहुत सारी बातें जो हैं आप इस वीडियो में से निकाल सकते हैं। तो चलते हैं वीडियो की तरफ।
यूट्यूब पर सर्च करें SLV INDIA को और पाइए dj साउंड से रिलेटेड न्यू वीडियोस हिंदी में। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर जैसा कि आपको देखने को मिल रहा है, यहाँ पे मैंने अपना setup लगा रखा है, एक छोटा सा setup रेडी किया आपको डेमो देने के लिए। यहाँ पे एक मॉनिटर मैंने लगा दिया है, एक amplifier लगा दिया है। यहाँ पर जो हमारा आज के वीडियो का जो मेन प्रोडक्ट है वो है इक्वलाइज़र। तो यहाँ पे आपको इक्वलाइज़र देखने को मिल रहा है, इसको हमने ऑन करके रखा हुआ है। कनेक्शंस बहुत बेसिक हैं, मैं आपको बेसिक से चीज़ें समझा देता हूँ। यहाँ पर मेरा जो है डी जी एफ एक्स लगा हुआ, आप इसकी जगह कोई मिक्सर भी यूज़ करते हैं तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो मिक्सर से आपकी जो है ऑडियो सिग्नल वो जाएगा आपका इक्वलाइज़र में, इक्वलाइज़र से जो सिग्नल जाता है वो आपका जाता है amplifier में, amplifier से फाइनली रूट होके जाता है आपका speaker के अंदर। तो इस तरह से ये सिग्नल फ्लो रहता है। अब जो है हम यहाँ पे माइक यूज़ करेंगे, एक आपको छोटा सा डेमो दिखाऊंगा, आप आसानी से समझ जाएंगे कि फीडबैक होता क्या है। मैंने यहाँ पे माइक ऑन किया, अभी जो आप मेरी आवाज़ सुन रहे हैं ये आ रही है इस माइक में से, यानी कि इस speaker में से। तो मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ, मेरी आवाज़ यहाँ से फ्लो होके आपको इस speaker से सुनाई दे रही है। अब जब मैं थोड़ा सा speaker के आगे जाता हूँ, आप एक चीज़ नोटिस करना, ये देखिए, ये आपको जो है फीडबैक सुनाई दिया। ये फीडबैक का कारण क्या था? मेरी आवाज़ यहाँ से मेरे माइक से गई, उसके बाद यहाँ से एम्पलीफाई हुई, थोड़ा सा सिग्नल बूस्ट हुआ। बूस्ट होने के बाद ये speaker में से जब बाहर आई, अगर ये वापस माइक में कैच होती है तो इसको बोलते हैं फीडबैक, जिसको हम नॉर्मली सीटी भी बोल देते हैं। तो ये जो सीटी या फीडबैक ये जनरेट होता है कि जब आपकी आवाज़ माइक में जाकर एम्पलीफाई से बूस्ट होके speaker से वापस आपके अगर माइक में जाए, यानी कि एक तरह से एक सर्कल अगर बन जाता है, तो इस सर्कल के बनने के कारण आपको जो है फीडबैक सुनाई देता है, आपको जो है सीटी सुनाई देती है। अब इसका सॉल्यूशन क्या है, मैं आपको एक बार दोबारा दिखाता हूँ अगर आपको नहीं समझ आया। ये देखिए, ये आप देख रहे हैं। अब इस फीडबैक से जो है आपके स्पीकर्स भी डैमेज हो सकते हैं, आपके amplifier भी डैमेज हो सकता है, आपकी हाइज वगैरह, जैसे आपने डायफ्राम्स वगैरह होते हैं, जो पत्ता हम जिसको बोलते हैं, वो हाइज के पत्ते भी उड़ सकते हैं और काफ़ी लोगों के साथ ऐसा होता भी है। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे इस इक्वलाइज़र से क्या हम ये फीडबैक ख़त्म कर सकते हैं। तो बिल्कुल हाँ कर सकते हैं, मैं आपको डेमो करके दिखाता हूँ। यहाँ पर अगर आप देखें, जब मैं बात करूँगा तो आप यहाँ पे देखिए, हेलो चेक। अब आप यहाँ पर देख रहे होंगे, यहाँ पे कुछ जो बैंड है, यहाँ पर आपको विजुअलाइज नजर आ रहे हैं कि कौन-कौन सी फ्रिक्वेंसीज जो हैं वो कहाँ पे काम कर रही हैं, बूस्ट हो रही हैं या कम हो रही हैं। आप यहाँ पे देखिए, जो मेरी आवाज़ है, मेरी आवाज़ में आपको थोड़ा सा लो मिड और मिड यहाँ पे देखने को मिल रहा है, हाइज बहुत ही कम है और जो इसको हम बोलते हैं लो फ्रिक्वेंसी वो भी काफ़ी कम है। तो यहाँ पर आपको जो है लो मिड और मिड काफ़ी ज़्यादा मिल रहा है। अब फाइनली हम माइक को एक बार यहाँ पे वेव करके देखते हैं। ये जो काम है ये आपने शो से पहले करना होता है। तो शो से पहले जब भी आप शो पे पूरा setup लगा लें, setup लगाने के बाद आपने फीडबैक कटिंग करनी होती है। आपके जितने भी मॉनिटर्स रहते हैं, मॉनिटर्स में आपको फीडबैक कटिंग करनी होती है, या जो साइड फिल्स रहते हैं, जो स्टेज पे आपके टॉप रहते हैं या बेस रहते हैं, उनमें आपको फीडबैक कटिंग करनी होती है। तो अभी हम देखते हैं कौन कौन सी फ्रिक्वेंसीज जो हैं वो ज़्यादा हैं। आपने अगर ध्यान से देखा हो, इस सेक्शन में बहुत ज़्यादा बूस्ट आया था जब ये फीडबैक आया था। दोबारा देखते हैं। तो यहाँ पर जो बूस्ट आपको देखने को मिल रहा था वो यहाँ पर 250 हर्ट्ज पे। तो हम यहाँ से क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम जाएंगे 250 हर्ट्ज पे। 250 हर्ट्ज पे जाने के बाद यहाँ पे इसको थोड़ा सा कम कर देंगे। तो आप देखेंगे मैंने यहाँ पे जो है इसको 10 डीबी के आसपास माइनस कर दिया है। आप ज़रूरी नहीं है 10 डीबी ही माइनस करना है, जितना आपको लगे आप उतना भी कर सकते हैं। इसके बाद हम एक बार दोबारा चेक करते हैं। अब आप देखेंगे यहाँ पे 1.6 के ये जो फ्रीक्वेंसी है ये बहुत ज़्यादा ओवर है, तो हम इसको भी यहाँ से कट कर देते हैं, यहाँ से इसको कम कर देते हैं। अब एक बार चेक करते हैं।
काफ़ी हद तक जो है यहाँ पे कट हो चुका है। हल्का सा फीडबैक अभी भी आ रहा है। अब ये जो फ्रीक्वेंसी है, हम जब माइक थोड़ा सा पास लेके जाएंगे तो हम अगर हम बहुत ही माइनर कटिंग्स भी करना चाहते हैं तो ये देखिए ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका है। ये हल्का सा हाइज में आपको नज़र आ रहा है और ये नज़र आ रहा है आपको यहाँ पे टेन के के आसपास। तो हम जाएंगे यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद टेन के वैल्यू सिलेक्ट करेंगे, इसको भी थोड़ा सा कम कर देंगे। तो इसको माइनस नाइन डी बी जितना भी आप रखना चाहें, आप चाहे तो माइनस थ्री डी बी से स्टार्ट कर सकते हैं। इसको हमने क्लिक कर दिया, आप चेक करते हैं तो आप देखेंगे जो फीडबैक कटिंग है वो बिल्कुल ही हो चुकी है। अब मैं अगर कुछ बात कर रहा हूँ तो मेरी आवाज़ भी आपको क्लियर आ रही होगी। और फाइनली अगर मैं यहाँ पे मॉनिटर के आगे जाता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पे जो है कोई भी फीडबैक नहीं आ रहा। ये माइक जो है मैं आगे मॉनिटर के अगर रख भी देता हूँ, आप देखेंगे यहाँ पे भी कोई फीडबैक नहीं आ रहा है। और ये माइक जो है ये ऑन है, हेलो, ये माइक ऑन है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे कोई भी फीडबैक नहीं आ रहा है। तो आप देखेंगे यहाँ पर बिल्कुल भी फीडबैक जो है ये नहीं ले पा रहा है। ना लेने का कारण ये इक्वलाइज़र है। यहाँ पर इक्वलाइज़र से जो है हमने फ्रीक्वेंसीज कट कर दी हैं, जो कि ओवर फ्रीक्वेंसीज जा रही थी, जो हमारे को एक फीडबैक बना के दे रही थी। तो हमने यहाँ पर जो है इक्वलाइज़र लगाने से ये फीडबैक कट कर दिया। तो अगर आप लाइव शोज़ का काम करते हैं, ये प्रोडक्ट को आप यूज़ कर सकते हैं। इसको कैसे यूज़ करना रहता है ये मैंने आपको छोटा सा एक अभी डेमो दिया है। अब बात करते हैं इसके फ्रंट पैनल और बैक पैनल की। फ्रंट पैनल और बैक पैनल में आपको क्या क्या मिल जाता है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स अगर बात करें इसके फ्रंट पैनल की, फ्रंट पैनल में जो है आपको दो नॉब्स देखने को मिल जाती हैं। दोनों नॉब्स का मैं आपको काम बताता हूँ। पहली नॉब जो है अगर आप इसको रोटेट करते हैं, आप यहाँ से देख सकते हैं ये जो वॉल्यूम आ रहा है अभी हमारा 84 पे है लेवल। अगर आप इसका लेवल बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ से और बढ़ा सकते हैं। अब ये हो गया फुल 100 पे। कम करना चाहें तो यहाँ से कम कर सकते हैं। ये जो है ये मल्टीपर्पज़ आपकी नॉब है और यहाँ पर भी एक नॉब दी गई है, इसके बारे में भी अभी भी बात करेंगे। तो फर्स्ट फंक्शन इसका होगा कि अगर आप इसकी वॉल्यूम जो है इनपुट लेवल या आउटपुट लेवल को कंट्रोल करना चाहते हैं तो वो यहाँ पे फर्स्ट नॉब से आप कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे ये आउटपुट लेवल आपका कंट्रोल हो रहा है। इसके बाद अगर हम इसको क्लिक करते हैं, यहाँ पर आपको जो है फ्रिक्वेंसी बैंड दिखाएगा। फ्रिक्वेंसी बैंड जैसा कि अभी हमने जो कटिंग की थी, आप यहाँ पे देखिए ये जो हमने कटिंग की थी, अब फाइनली मुझे अगर इसको सेव करना है, मैं यहाँ पे फर्स्ट बटन इसका सेव कर क्लिक करूँगा। यहाँ पे ये पूछेगा कि किस नंबर पे आप इसको सेव करना चाहते हैं। तो यहाँ पे जैसे कि फर्स्ट नंबर शो कर रहा है, ये थोड़ी देर बाद जो है वापस अपने मोड में आ जाता है, तो आपको यहाँ पे अगेन क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे सेव पे क्लिक करेंगे। सपोज मुझे इसको सेकंड नंबर पे सेव करना है, सेकंड पे लाके मैं इसको करूँगा सेव। अब आपने अगर ध्यान दिया हो, मैंने सेकंड नंबर जो है वो यहाँ से सिलेक्ट किया था। इसी तरह से सेकंड नॉब के और फीचर्स की अगर बात करें, यहाँ से मैंने बैंड उठाया, जो भी मैं फ्रिक्वेंसी पे चेंज करना चाहता हूँ वो मैं फर्स्ट यहाँ से सपोज मुझे यहाँ पे सिक्स्थ फ्रिक्वेंसी ये शो हो रही है, सिक्स फ्रिक्वेंसी जो है वो है sixty three hertz. So sixty three hertz को अगर मैंने बूस्ट करना है या कम करना है, मैं यहाँ से फ्रिक्वेंसी सिलेक्ट कर ली। यहाँ से कम करना चाहूँ तो इसको इस साइड को लेफ़्ट साइड को घुमाऊँगा, यानी कि एंटी क्लॉकवाइज, और क्लॉकवाइज यानी कि राइट साइड को घुमाऊँगा तो ये बढ़ता जाएगा। कितना बढ़ रहा है, कितना कम हो रहा है, कितने डीबीज़ वो आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है। आप ये देखिए, मैं माइनस लेके जा रहा हूँ, माइनस टेन डी प्लस लेकर जा रहा हूँ, प्लस एट डी। अब सपोज़ मुझे ये सेटिंग यहाँ पे सेव करनी है, मैं अंदर वापस क्लिक करूँगा, एक बार अपना बैंड चेक करूँगा, करने के बाद यहाँ पे सेव क्लिक करूँगा। सेव के बाद अगर सपोज़ मुझे इसको थर्ड पे सेट करना है, सेव कर दूँगा। तो ये बहुत ही ईजी है। इसके बाद यहाँ पर रिकॉल का ऑप्शन दिया हुआ है। अगर मुझे कोई और प्रोग्राम यहाँ से ओपन करना है, रिकॉल पे क्लिक करूँगा। मुझे ये जैसे अभी थर्ड प्रोग्राम मैंने जो अभी रिसेंटली सेव किया, मुझे वापस जाना है सेकंड प्रोग्राम पे, तो मैं रिकॉल का बटन दबा के सेकंड खोलूँ, सेकंड चलाऊँगा यहाँ पे और रिकॉल का बटन दबा दूँगा। आप देखेंगे मैं ये जो सेकंड प्रोग्राम ने जो इससे पहले रखा हुआ था, ये वापस वहाँ पे आ चुका है। इसके अलावा यहाँ पे जो थर्ड ऑप्शन है, यहाँ पर आपके पास बाईपास का ऑप्शन मिल जाता है। बाईपास पे जब आप क्लिक करते हैं तो आपकी सारी फ्रिक्वेंसीज जो हैं वो प्लेन की तरह, यानी कि मतलब कोई चेंजेस ना हो उसमें, इस तरह से प्ले करेंगी। अभी अगर मैं कोई म्यूज़िक चलाऊँ तो उसमें आपको डेमो दिखा सकता हूँ इस चीज़ का। बाईपास का मतलब बिल्कुल आपका जैसे यहाँ से प्रोसेसर से साउंड आ रहा है उसी तरह से amplifier में चला जाएगा, उसमें कोई भी कटिंग या बूस्टिंग नहीं होगी। तो ये है इसकी फ्रंट पैनल। अब चलते हैं इसकी बैक साइड पे। बैक साइड में इसमें देख लेते हैं क्या क्या फीचर्स हैं। तो फ्रेंड्स अगर बात करें बैक साइड की, तो बैक साइड में यहाँ पे आपको सबसे पहले एक पावर कॉर्ड का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि हर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में रहता है। यहाँ पे एक ऑन ऑफ स्विच आपको मिल जाता है। इसके अलावा यहाँ पर आपको आर सी ए इनपुट मिल जाते हैं। अगर आप आ, किसी को इसको अगर डोमेस्टिक में यूज़ कर रहे हैं जैसे, तो आप अगर स्टूडियो में यूज़ कर रहे हैं तो आप नॉर्मली R C A cables use करते हैं, तो आप आर सी ए केबल्स यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। बैलेंस्ड इनपुट और बैलेंस्ड आउटपुट के लिए यहाँ पे एक्स एल आर्स दिए हुए हैं। एक्स एल आर भी जो है वो आपके कॉम्बो सॉकेट्स हैं, तो आप अगर इसमें टी एस या T R S jack use करना चाहें तो वो भी आप कर सकते हैं। Left and right channel one, channel two ये आपके जो हैं इनपुट्स हैं, यहाँ पर आपको आउटपुट्स मिल जाती हैं बैलेंस्ड और अनबैलेंस्ड, यानी कि एक्स एल आर में और टी एस पिन में। तो ये इसकी बहुत सिंपल सी जो है बैक साइड है। मैं आपको अगर कनेक्शंस यहाँ पे दिखाऊं तो मैंने अपने जो ये D G F X unit है, जो मेरा एक सोर्स है, अगर आप इसकी जगह मिक्सर रखते हैं तो आपने यहाँ से आउटपुट निकालना है अपने फाइनल मेन यूनिट में से, आपने इनपुट देना है इक्वलाइज़र में, इक्वलाइज़र का जो आपका आउटपुट है वो जाएगा आपका सीधा amplifier में। तो ये बहुत ही बेसिक से कनेक्शन है, आप इसको इस तरह से करके यूज़ कर सकते हैं। तो I hope friends आपको जो है ये वीडियो पसंद आई होगी और आप इस वीडियो को हर बार की तरह अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं ताकि उनको भी जो है ये वीडियो का फ़ायदा मिले। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है आप इसको लाइक कीजिए और अगर कुछ इसमें कमी लगी हो तो आप हमारे को कमेंट में बता सकते हैं। और इसके बाद बात आ जाती है इस प्रोडक्ट के प्राइस की। इस प्रोडक्ट का जो प्राइस है वो है 9500, यानी कि 9500 में जो है आप इस प्रोडक्ट को खरीद सकते हैं। प्रोडक्ट का नाम है Digital Equalizer, SLV की तरफ से है ये। और अगर आप इसको ऑर्डर करना चाहते हैं तो आप हमारे नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं जो कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। और अगर आप इसकी ज़्यादा डिटेल्स लेना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। वेबसाइट पर विजिट करने के बाद आप वहाँ से भी ऑनलाइन ऑर्डर इसको कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो जाते जाते इसको लाइक ज़रूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।